नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं आपकी दोस्त अनुप्रिया। आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूं Havells का क्रिस्टल टी और coffee maker. ये प्रोडक्ट मैं बहुत टाइम से ट्राई करना चाहती थी, परचेज़ करना चाहती थी, क्योंकि अगर आप टी लवर हैं या कॉफ़ी लवर हैं तो डेफिनेटली आप ये प्रोडक्ट के बारे में जानते होंगे। ये इलेक्ट्रिक टी Tea Maker है और Havells का है। इसका प्राइस जो है वो अराउंड बत्तीस सौ रुपये आपको प्रिंट रेट मिलता है, लेकिन amazon पे आपको अट्ठाईस सौ रुपये में मिल जाता है। इसमें आप टी और कॉफ़ी बना सकते हैं। फ़िल्टर कॉफ़ी के शौकीन हैं तो ये आपको पसंद आने वाला है। लेकिन आज हम यहाँ पर बनाने वाले हैं ग्रीन टी, क्योंकि इसे मैं टेस्ट कर रही थी। एक दो बार मैं ग्रीन टी बना चुकी हूँ इसमें, तो मुझे लगा आप लोगों के साथ शेयर करना चाहिए। इस तरीके के कार्डबोर्ड बॉक्स में आता है, जिसके ऊपर ऑलमोस्ट सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाती है। वारंटी एक साल की आपको मिलती है। सात सौ वॉट का आपको इसमें मिल रहा है मशीनरी, और काफ़ी मतलब इंटरेस्टिंग सा प्रोडक्ट है। इस तरीके की काफ़ी सेफ पैकेजिंग के साथ ये आता है। टू थर्टी वॉट का आपको इसमें मशीनरी मिल रही है। इसके साथ एक साल की आपको वारंटी, दो साल की आपको वारंटी मिल रही है। एक मैनुअल है कि इसको कैसे इस्तेमाल करना है और इसे कैसे क्लीन करना है, जो कि वैसे मैं इस वीडियो में भी आपको बताने वाली हूँ। तो ये मैनुअल आपको मिल रहा है। इसके साथ जो अटैचमेंट मिलेगी वो आपको ये क्लीनर क्लीन करने वाला आपको ये ब्रश मिलता है, और इसके साथ साथ आपको इस तरीके का एक पैनल मिलता है जिसके ऊपर आपको रख के इसे इस्तेमाल करना है। अगर इसकी बॉडी की बात की जाए तो ग्लास की बॉडी आपको यहाँ पर मिल रही है और ऊपर प्लास्टिक है जो इसकी मशीनरी है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको एक बल्ब मिल जाता है जिससे इंडिकेशन होता है कि ये चल रहा है। इसमें आप बना सकते हैं 200 सौ एम एल से 700 एम एल तक का जो भी आप टी या कॉफ़ी बनाना चाहते हैं। और ये आप अपने डाइनिंग टेबल के ऊपर रख सकते हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग, और बच्चे भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इतना इजी टू यूज़ है ये प्रोडक्ट, लेकिन देखने में जब फर्स्ट टाइम आप इस्तेमाल करेंगे तो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट आने वाला है, स्पेशली इसे अटैच करना। तो आपको ध्यान रखना है, जो साइड पे आपको मिल रहा है ना कॉर्नर, जो कि बेसिकली पीछे जाता है या आप सोचेंगे आगे आएगा, लेकिन आपको इसे फिक्स करना है साइड पे। और ये कुछ इस तरीके से फिक्स हो जाता है। आप देखिए कितना ईजिली ये फिक्स हो जाएगा अगर आप इसे इस तरीके से लगाएंगे। और ध्यान रखिए ये जो नीचे आपको रॉड मिल रही है ना, रॉड ये आपको उस होल के अंदर डालनी है ताकि ये रॉड इलेक्ट्रिसिटी से कनेक्ट हो जाए और आपका जो पानी है वो ईज़िली जो है वो गर्म होना शुरू हो जाए। तो कुछ इस तरीके से आपको इसे अटैच करना है। तो इसके बाद हम इसे बंद कर देंगे। तो अभी मैं आपको इसमें इसे किस तरीके से यूज़ करना है वो बता देती हूँ। तो इसको लगाना तो असेंबल करना तो मैंने आप लोगों को बता दिया। अब इसमें मैं सिर्फ 250 एम एल जो है वो पानी ऐड करूँगी। जैसे ही हम स्टेनर्स के ऊपर रख देंगे, जैसे कि जो कि मैंने अभी रख के आपको रोड रख के दिखाई है, बिल्कुल वैसे ही आपको इसे प्लग इन करना है। उसके बाद स्टेनर डालना है और उसके बाद आपको इसमें पानी जो है वो ऐड कर देना है। मैं अभी फ़िलहाल 250 एम एल पानी इसमें डालने वाली हूँ, लेकिन स्टेनर को लगाने के बाद।
तो अब स्ट्रेनर जो है वो लग चुका है और इसके बाद हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। ये जो ऊपर स्ट्रेनर है इसी की हेल्प से मैं इसमें पानी ऐड कर दूँगी। यहाँ पर मैंने एक गिलास पानी ऐड किया है। अगर आप ज़्यादा लोग पीने वाले हैं तो आप ज़्यादा लोगों के हिसाब से पानी ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पर ग्रीन टी बनाने वाली हूँ, वो भी जिंजर और तुलसी की। तो यहाँ पर जो ऊपर स्ट्रेनर है ना, अगर आप चाय पत्ती भी बना रहे हैं, नॉर्मल चाय भी बना रहे हैं, चाय पत्ती या लीव्स आपको डालनी है तो आपको इसी स्ट्रेनर के ऊपर डालनी है। यहाँ पर ही आपको सारा सामान डालना है। जैसे कि मैं यहाँ पर ग्रीन टी बैग रख रही हूँ, आप चाहे तो नॉर्मल जो चाय पत्ती की पत्तियाँ होती है, पत्ती होती है, वो आपको डालनी है। ये जो नीचे आपको स्ट्रेनर दिख रहा है, आप चाहे तो ऊपर की तरफ भी डाल सकते हैं। तो इस तरीके से आपको इसे बंद कर देना है और आपको इसे प्लग इन कर प्लग ऑन कर देना है आपको। और उसके बाद जैसे जैसे ये धीरे धीरे स्टीम अप होगा और उस हिसाब से ये इवेपोरेट होकर सारा का सारा जो टेस्ट है, जो फ्लेवर है, वो पानी में आना शुरू हो जाएगा और कलर भी आना शुरू हो जाएगा। इससे फ़ायदा क्या होगा, अब आप सोच रहे होंगे कि इसे आप जैसे नॉर्मली हम पानी बॉईल करके इस्तेमाल कर सकते हैं वैसे भी इसे यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसके टेस्ट में कड़वापन बिल्कुल भी नहीं आएगा और टेस्ट और फ्लेवर दोनों एक्यूरेट होने वाले हैं।
क्या बोलते इसको टैग कर देना। इंस्टाग्राम तो थोड़ी ना पाती।
काफ़ी सही तरीका लगा मुझे ये इस्तेमाल करने के लिए, काफ़ी सेफ़ है और बच्चे भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं।
मतलब।
आप इसमें कुछ भी बना सकते हैं, मतलब कॉफ़ी बनाइए, टी बनाइए, फ़िल्टर कॉफ़ी पसंद है तो आपको डेफिनेटली ये परचेज़ करना चाहिए क्योंकि आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है ये प्रोडक्ट। तो कुछ इस तरीके से आप देखिए, कलर देखिए और टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। अब बात कर लेते हैं इसे क्लीन करने की, तो जस्ट इसे आपको बाहर निकालना है ईज़िली, ये आप ये आराम से बाहर आ जाता है और उसके बाद आपको इसे थ्रो कर देना है जो भी सामान आपको इसने आपने स्टेनर के ऊपर डाला हुआ है। और आपको इसे बिल्कुल भी धोना नहीं है। अगर आपने इसका मैनुअल पढ़ा है तो आप लोगों को पता होगा, इसे वॉश नहीं करना है, इसे गीले कपड़े से आपको जब ये ग्लास ठंडा हो जाए उसके बाद आप इसे वाइप ऑफ कर सकते हैं। आप चाहे तो एक स्पॉन्ज की मदद से भी इसे क्लीन कर सकते हैं, वो आपकी इच्छा है कि आपको किस तरीके से आपको क्लीन करना है। आप चाहे तो एक वेट कपड़ा लेकर भी इसे अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। बस इसे थोड़ा सा ठंडा होने दीजिए, नहीं तो ग्लास जो है वो फूटने के चांसेस रह जाते हैं।
वो ना मज़े देख ले।
तो अच्छे से जब ये क्लीन हो जाए, सूख जाए, उसके बाद आप इसे रख सकते हैं। तो आई होप आपको समझ में आ गई होंगी सारी डिटेल इसमें वीडियो में मैंने आप लोगों को दी है। अगर आप इसे परचेज़ करना चाहते हैं तो उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, चेकआउट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा अगर आप शौकीन हैं। तो मिलती हूँ फिर आपसे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए लेती हूँ आपसे अलविदा, बाय बाय। आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम आईडी है Anupriya Vlogs, तो वहाँ पर भी फटाफट से फॉलो कर लीजिए ब्यूटी रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए। तो मिलती हूँ फिर आपसे, बाय बाय, टेक केयर।